Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं Reserve Bank of India के कार्य। इससे पहले का वीडियो यदि रिजर्व बैंक का आपने नहीं देखा है तो देखिएगा, क्योंकि वहीं से स्टार्टिंग होती है और वहाँ से यदि आपको अच्छे से समझ में आता है तो Reserve Bank of India के कार्यों को समझने में आपको और भी ज्यादा आसानी होगी। क्योंकि एसएसटी में नया टॉपिक जुड़ा है तो आपको जो बैंक है इस प्रणाली को समझने में थोड़ी सी परेशानी तो होती है, लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग क्वेश्चन आंसर के थ्रू इसको बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। Question one, Reserve Bank of India की स्थापना कब हुई? Reserve Bank of India की स्थापना कब हुई? तो हम लास्ट वीडियो में देख चुके हैं कि Reserve Bank of India की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को और उस समय तात्कालिक राशि जो है वो 5 करोड़ थी। नेक्स्ट क्वेश्चन टू, RBI का प्रारंभिक मुख्यालय कहाँ था? Reserve Bank of India का प्रारंभिक मुख्यालय जो है वह कहाँ था? तो प्रारंभ में इसका मुख्यालय जो था वो कोलकाता में था। क्वेश्चन थ्री, RBI का मुख्यालय कहाँ है? अब देखिए इस क्वेश्चन को इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि प्रारंभिक मुख्यालय कोलकाता से Reserve Bank of India के मुख्यालय का स्थानांतरण जो है वो कहाँ किया गया, या फिर इस तरीके से पूछा जा सकता है कि Reserve Bank of India का मुख्यालय कहाँ है, यानी वर्तमान का पूछा जा रहा है। तो आंसर है मुंबई। नेक्स्ट है Reserve Bank of India का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? Reserve Bank of India का राष्ट्रीयकरण हुआ 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव, तो अभी तक हमने रिवाइज किए जो लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था। चलिए यहाँ से न्यू क्वेश्चन है, भारत में सिक्के बनाने की टकसाल कहाँ स्थित है? भारत में सिक्के बनाने की टकसाल कहाँ स्थित है? इसका आंसर है मुंबई, हैदराबाद, कोलकाता व नोएडा। दिल्ली नहीं, नोएडा। मुंबई, हैदराबाद, कोलकाता और नोएडा। नेक्स्ट देखिए, भारत में नोट छापने की प्रेस कहाँ स्थित है? बिल्कुल नया क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। भारत में नोट छापने की प्रेस जो है वो कहाँ स्थित है? तो देखिए नासिक महाराष्ट्र में और देवास मध्य प्रदेश में, मैसूर कर्नाटक में और सालबनी कोलकाता में। यानी कि नोट छापने की प्रेस जो है वो भारत में चार जगह स्थित है। एक महाराष्ट्र में है नासिक जगह में, एक दूसरा है मध्य प्रदेश के देवास में, तीसरा कर्नाटक के मैसूर में और चौथा है कोलकाता के सालबनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन, वर्तमान Reserve Bank of India के गवर्नर शक्तिकांत दास हैं, हम कर चुके हैं इसे।
तो क्रम से ये कौन से गवर्नर हैं? क्रम से ये कौन से गवर्नर हैं? तो इसका आंसर है 25वें गवर्नर। ठीक है, याद रखना है 25वें गवर्नर हैं शक्तिकांत दास RBI के। अब देखिए ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि RBI के जो गवर्नर हैं वो कौन होते हैं, RBI के गवर्नर कौन होते हैं? तो हमें पता होना चाहिए कि Reserve Bank of India के जो सबसे वरिष्ठ बैंक कर्मी होते हैं, जो भी वरिष्ठ बैंक कर्मी जो एक्सपीरियंस बंदे होते हैं, वही RBI के गवर्नर जो है वो बनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एट है, RBI का मुख्य कार्य क्या है? तो RBI का मुख्य कार्य क्या है? नोटों का निर्गमन करना, यानी कि मुद्रा जारी करना। तो मुद्रा जारी करना यानी कि मुद्रा को निकालना। तो हमें पता है कि एक रुपए के सिक्के को छोड़कर जो भी नोट है, समस्त नोट, वो जारी करता है RBI और उस पर हस्ताक्षर जो है वो RBI के गवर्नर के होते हैं। उसके बाद यह सरकार का बैंकर है, क्योंकि सरकार को यदि जरूरत पड़ती है पैसों की तो सरकार को ये ऋण उपलब्ध कराता है और वह भी अल्पकालिक ऋण जो है वो उपलब्ध कराता है सरकार को, इसीलिए इसे सरकार का बैंकर भी कहा जाता है। बैंकों का बैंक, अब इसे बैंकों का बैंक इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो भी वाणिज्यिक बैंक हैं, जो भी वाणिज्यिक बैंक हैं उनको यदि उधार चाहिए तो वो किसके पास जाएँगे? RBI के पास, इसीलिए इसे बैंकों का बैंक भी कहा जाता है। उसके बाद साख नियंत्रण। अब देखिए साख नियंत्रण जो है वो कार्य कौन करता है? RBI. अब कितना नोट जो है वो निकाला जाए, ठीक है, तो RBI जो है वह उस पर भी कंट्रोल करता है, यानी ऋण को देना लेना इन सभी पर नियंत्रण का कार्य जो है वो किसका होता है? RBI का होता है। और यह किन पद्धतियों के द्वारा होता है ये हम आगे डिस्कस करेंगे। तो बिल्कुल साधारण शब्दों में ही मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ सके। अब देखिए एक बात और है कि, कि अगर भारत के सभी बैंकों में जो मुद्रा का भंडार है इसको फैलाने का कार्य कौन कर रहा है? RBI कर रहा है, हमें पता चल गया है। लेकिन जो मुद्रा चलन में नहीं है तो उसको भी नष्ट करने का कार्य जो है वो RBI के हाथों में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन, अल्पकालिक ऋण देने के कारण सरकार का बैंकर किसे कहा जाता है? तो मैंने आपको बताया कि अल्पकालिक ऋण, दीर्घकालिक नहीं, अल्पकालिक ऋण देने के कारण सरकार का बैंकर जो है वो Reserve Bank of India को ही कहा जाता है, यानी RBI को। नेक्स्ट है क्वेश्चन टेन, वाणिज्यिक या व्यापारिक बैंकों को ऋण प्रदान करने के कारण किसे बैंकों का बैंक कहा जाता है? किसे कहा जाता है? RBI को। RBI वाणिज्यिक बैंकों को अल्पकालिक दीर्घकालिक ऋण, ठीक है। वर्तमान में नोट निर्गमन प्रक्रिया के लिए किस प्रणाली का उपयोग किया जाता है? वर्तमान में नोट निर्गमन प्रक्रिया के लिए यानी कि मुद्रा जारी करने के लिए किस प्रणाली का प्रयोग किया जाता है?
तो वह प्रणाली है न्यूनतम विदेशी कोष प्रणाली। इसे हम न्यूनतम भंडारण प्रणाली यानी मिनिमम रिजर्व सिस्टम भी कहते हैं। अब देखिए, उन्नीस सौ सत्तावन से इस प्रणाली में 200 करोड़ रुपए के स्वर्ण और विदेशी मुद्रा का भंडारण रखने का जो काम है वो किया गया, जिसमें कम से कम 115 करोड़ रुपए का स्वर्ण भंडार जो है वो रहना चाहिए और बाकी जो बचता है 115 करोड़ के अलावा तो वह विदेशी प्रतिभूतियों के रूप में रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व, RBI किस पद्धति द्वारा साख नियंत्रण का कार्य करता है? तो वो कौन सी पद्धति है जिससे कि RBI साख नियंत्रण का कार्य करता है? यह दो पद्धतियाँ हैं, एक है परिमाणात्मक साख नियंत्रण पद्धति, दूसरी है गुणात्मक साख नियंत्रण पद्धति। अब ये क्या होती है इसके बारे में भी हम एक एक करके देखेंगे। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन थर्टीन, RBI द्वारा गुणात्मक साख पद्धति द्वारा नियंत्रण किस पर आधारित होता है? तो इसका आंसर है यह प्रतिभूतियों पर आधारित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन, RBI द्वारा परिमाणात्मक साख पद्धति द्वारा नियंत्रण किस पर आधारित होता है? तो गुणात्मक पद्धति हमने देखी जिसमें वह प्रतिभूतियों के आधार पर नियंत्रण कर रहा है साख पर। वहीं पर परिमाणात्मक साख पद्धति जो है वह बैंक रेट यानी बैंक दर, repo rate, reserve repo rate और कैश रिजर्व रेशियो, इनके आधार पर वह साख नियंत्रण करता है। अब हम इनको एक एक करके देखेंगे आगे। क्वेश्चन 15 है, बैंकों का नियंत्रक किसे कहा जाता है? तो बैंकों का नियंत्रक जो है वह बैंकों के जो सरकार का जो बैंकर है और बैंकों का बैंक जो है वह Reserve Bank of India को ही कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि RBI के दिशा निर्देशन पर ही सभी बैंक जो है वो कार्य करते हैं, तो इसीलिए सभी बैंकों पर नियंत्रण करता कौन है? RBI. यदि किसी बैंक को लाइसेंस प्राप्त करना हो तो उसे सबसे पहले RBI के पास जाना होगा, ठीक है, और RBI जो है वही लाइसेंस जो है वो प्रोवाइड करवाती है। RBI बैंकों को अधिनियम की दूसरी अनुसूची में शामिल करके बैंकों के नियंत्रण के रूप में कार्य करती है। तो इस बात को भी आपको ध्यान रखना है कि Reserve Bank of India जो है वह Reserve Bank of India अधिनियम के दूसरी अनुसूची में शामिल करके सभी व्यापारिक बैंकों को उन पर नियंत्रण करती है। लेकिन यदि पूछा जाए कि पहली अनुसूची में कौन है, तो देखिए Reserve Bank of India खुद ही पहली अनुसूची में शामिल है। जैसे कि बैंकों का नियंत्रण कैसे है, इसमें एक और एग्जांपल से मैं आपको बताती हूँ कि जैसे कि अभी कुछ टाइम पहले यस बैंक के बारे में हमने सुना था कि यस बैंक जो है वह बंद हो रही है। यानी अगर कोई बैंक जो है वो कार्य करने में सक्षम नहीं है तो क्या करेगा, वो RBI जो है वो उसकी हेल्प करेगी। तो बैंकों पर नियंत्रण जो है वो RBI का ही होता है। नेक्स्ट।
देखिए बैंक लाइसेंस प्रदाता कौन है? RBI. बैंक रेट किसे कहा जाता है? तो देखिए साधारण अर्थों में यदि हम देखें तो वो रेट, वो दर जिस पर Reserve Bank of India वाणिज्यिक बैंकों को उधार देती है, तो वो दर क्या कहलाती है? बैंक रेट कहलाती है। Reserve Bank of India द्वारा वाणिज्यिक बैंकों को ऋण पर निर्धारित ब्याज क्या कहलाता है? बैंक रेट कहलाता है। नेक्स्ट है रेपो रेट किसे कहते हैं? तो देखिए Reserve Bank of India द्वारा वाणिज्यिक बैंकों को अल्प अवधि के लिए ऋण पर निर्धारित ब्याज, यानी अल्प अवधि के लिए Reserve Bank of India का वाणिज्यिक बैंकों को उधार देना ही रेपो रेट कहलाता है। Question number 18, reverse repo rate किसे कहा जाता है? हमने रेपो रेट देखा कि व्यापारिक बैंक जो हैं उनको उधार देना यही रेपो रेट कहलाता है Reserve Bank of India का। अब देखिए रिजर्व, रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, ये उसका अपोजिट होता है। कैसे? Reserve Bank of India द्वारा वाणिज्यिक बैंकों से प्राप्त राशि पर दिया निर्धारित ब्याज। वहाँ रेपो रेट में क्या हो रहा था, वहाँ पर वाणिज्यिक बैंक जो है उनको उधार चाहिए था, तो उन्होंने उधार लिया रिजर्व बैंक से और रिजर्व बैंक ने उसके बदले व्यापारिक बैंकों से ब्याज लिया। ठीक है, सिंपल अर्थ में रेपो रेट ये था। अब रिवर्स रेपो रेट क्या है, बिल्कुल उसका अपोजिट। यदि वाणिज्यिक बैंकों के पास अधिक धन हो गया है, धन की अधिकता हो जाए, तो वह एक दर पर अपने धन को रिजर्व बैंक के पास रखते हैं। तो किस दर पर रखते हैं, वह क्या कहलाता है, रिवर्स रेपो रेट कहलाता है। ठीक है, दोबारा से मैं बताती हूँ कि जब व्यापारिक बैंकों के पास धन ज्यादा हो जाए तो वो जिस दर पर अपने धन को RBI के पास रखेंगे तो वह दर ही कहलाती है रिवर्स रेपो रेट। यानी Reserve Bank of India को अब ब्याज जो है वह व्यापारिक बैंकों को देना होगा। नेक्स्ट, कैश रिजर्व रेशियो किसे कहा जाता है, जिसे हम सीआरआर भी कहते हैं। RBI द्वारा वाणिज्यिक बैंकों से प्राप्त अनिवार्य राशि ही सीआरआर कहलाती है। सभी बैंकों के लिए जरूरी होता है कि वो अपने कुल जमा राशि का कुछ हिस्सा जो है वो RBI के पास हमेशा रिजर्व रखें, यही कहलाता है कैश रिजर्व रेशियो। नेक्स्ट है ट्वेंटी क्वेश्चन, यदि मुद्रा चलन में ना हो तो मुद्रा को नष्ट करने का कार्य कौन करता है? तो स्टार्टिंग में ही हमने इस पर बात की थी कि यदि अर्थव्यवस्था में मुद्रा जो है वो चलन में नहीं है तो उसको नष्ट करने का कार्य जो है वह भी RBI का होता है। तो इस तरीके से जो भी प्रश्न जो है इससे बन सकते थे और आपके एग्जाम में आ सकते हैं, सभी हमने इंक्लूड कर लिए हैं। आई होप आपको वीडियो जो है वो अच्छा लगा होगा और आपको समझ में भी आया होगा। तो थोड़ा सा, अ, एसएसटी वाले बच्चों के लिए ये थोड़ा अलग से टॉपिक है, तो इसको आप एक दो बार समझने की कोशिश करेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट जो है वो हम इसी यूनिट का नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। मिलते हैं, थैंक यू।